हाई गाईज बेलकम बैक टू मैं चानेल तो गाईज मैं यह बताना चाहते थी कि मैं घर पे किसी को भी बताई नहीं हूँ कि वीडियो बना रही हूँ सिर्फ मेरे हजबेन को पता है तो मैं भी बता दूंगी देशे दी रहे तो कोई मना तो नहीं करेंगे तो गाईज मेरे ससूर चार भाई है तीन एक साथ रहते हैं और एक बाहर सहर के तरफ रहते हैं एक जो छोटा वाला सबसे वो और मेरे ससूर चार भाई हैं तीन एक साथ ही रहते हैं खले खाना पना अलग है और मेरे दादी सास हमारे साथ ही रहती है तो गाईज मैंने तारिक की बात की थी तो मेरे साधी को साथ साल हो गए और साथ छे साथ साल हो गए मेरे साधी को तभी मैं नावालिक थी और मेरे पापा ने केस कर दिया था तो मेरे महस्बेन चार महीने थे जेल में फिर चले आए और यसे विजय से बहुत लुपसाँ हो गया मेरा सासूर को पांच लाग रुपए खर्च हो गये मेरे सासूर उनके में दो भाई है मेरे हजबेंड जो गाइस मैं बहुत दिन से वुडियो बनाना चाहती थी तो मुबाइल के विजय से नहीं हो पाया था तो गाईज बहुत सपोर्ट करना आप लो प्लीज कि मैं आम जैसे मुगाम तक पहुच सकूँ और मेरी बड़ी बाली लड़की ये दिकूँ हाई कंदो हाई और छोटी बाली के वज़े से मैं कुछ काम भी नहीं कर पाती थी बहुत बदमाश है ये छोटी बाली ये सो रही है गाईज प्लीज सपोर्ट करना मैं भी अच्छा अच्छा यूड़े बनाऊंगी आप लोग के लिए तो गाईज मैं पहले तो नहीं जाते थी माई के अब जाने लगी हूँ पापा नहीं है खतम हो गया पापा तो मैं माई के जाके भी आपको दिखाऊंगी कहां रहती हूँ कैसे रहती थी और यहां पे भी दिखाऊंगी कहां रहती हूँ कैसे रहती हूँ तो देख सबते हो मेरा घर ये सब काईस मैंने लोन पे लिया था बंधन से तो मेरा हर हक्ता किस दिना पड़ता है पती को जब मम्मी भी देती है मम्मी की मुठाई की दुकाने यूपी में मम्मी भी देती है अगर नहीं हो तो मम्मी देती है लेकिन घर में किसी को पता नहीं है घर में सब जानते कि मम्मी देती है लेकिन मेरे पती भी देते है मुझे उफ़र करते मुझे प्यार भी और भी ब्लॉक बनाओंगी आप लोगों के लिए बस नहीं तक और भी पतांगे पताने के लिए पहुँच कुछ है पर जब लोक बनाते ब्लॉक मुझकर सा अधा बनाना क्याना नहीं आता तो मैं सीक रहे हूं